सो यार जैसा कि मैंने अपने लास्ट वाली वीडियो में आप लोग का इसका हिंट दिया हुआ था और फाइनली एनटीए ने ऑफिशियल नोटिफिकेशन रिलीज़ कर दिया है CUET 2023 एस्पिरेंट्स के लिए। और जो एस्पिरेंट चाहे आप आईसीआर के लिए अप्लाई कर रहे हो या फिर डीयू के लिए, बीएचयू के लिए या फिर कोई भी CUET के अंदर जितने भी यूनिवर्सिटीज़ ऐड हुए हैं, अभी तक अगर हम बात करें तो टोटल 160 को ऐड कर दिया गया है। बट ऐसे बहुत सारे न्यूज आ रहे हैं कि टोटल अभी आपके आगे बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़, लगभग 200 टोटल इंडिया में यूनिवर्सिटीज़ ऐसी होंगी जो कि आपका इसके थ्रू CUET के थ्रू आपके एडमिशन्स को अपने कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़, इंस्टीट्यूशंस में लेंगी। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि यार ये जो पूरा ऑफिशियल नोटिफिकेशन अभी रिलीज़ किया गया है एंड इसके साथ साथ काफ़ी स्टूडेंट के जो डाउट्स आ रहे थे कि सर ये डेट कब तक एक्सटेंड होगा और इसमें क्या-क्या हम चेंजेस कर सकते हैं और भी बहुत सारी चीज़ें इस नोटिस में बताई गई है, तो वो सब कुछ यार आपको जानने को मिलेगा। मेक श्योर कि यार चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना एंड यस टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लेना।
एंड जैसा कि आप सभी लोगों को पता होगा कि रिसेंटली अभी PW यानी फिजिक्स वाला ने अपना सेकंड विश्वास दिवस सेलिब्रेट किया है। एंड इस उपलक्ष्य में उन्होंने काफ़ी सारे मेगा यहाँ पे ऑफर्स एंड बैचेस लॉन्च किए हैं। एंड इसी के साथ साथ यार CUET के लिए उन्होंने प्रवेश individual and combo batch launch किया गया है, जिसमें आप लोगों को विश्वास दिवस के उपलक्ष्य में 50% तक का डिस्काउंट दिया जा रहा है। इसी के साथ साथ यार ये जो ऑफर था पहले केवल 10 मार्च तक के लिए था, लेकिन अभी काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट के रिक्वेस्ट पे AlakhPandey सर ने इस ऑफर को बढ़ाकर अब ये 15 मार्च तक के लिए कर दिया गया है। और इस पे आप मेरा कोड SB100 use करते हैं तो CUET के बैचेस पे, जिसमें आपको ह्यूमैनिटीज़, लीगल और लैंग्वेज, इसके साथ साथ बायोलॉजी, मैथ्स एंड बहुत सारे कोर्सेज देखने को मिल जाते हैं। तो आप यहाँ पे अपना प्रिपरेशन कर सकते हैं और सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हैं। इसी के साथ साथ यार यहाँ पे आपको बहुत सारे यहाँ पे PW store में बुक्स भी मिल जाते हैं, जिसमें आप अपने अकॉर्डिंग जो भी आपको प्रिपरेशन के लिए बुक्स की नीड है वो भी आप परचेज कर सकते हो एंड अपना प्रिपरेशन को बूस्टअप कर सकते हो। अभी ये जो विश्वास दिवस चल रहा है ऑफर, ये केवल 15 मार्च तक के लिए वैलिड है और जो आपका प्रवेश बैच है वो भी 15 मार्च से स्टार्ट हो रहा है।
मेक श्योर कि यार इस जो ऑफर चल रहा है विश्वास दिवस का, इसका बेनिफिट जरूर उठाइए। डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से जाइए, डाउनलोड करिए और हमारा कोड SB100 use करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे आपको एडिशनल डिस्काउंट भी मिल जाएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर देना। अब यहाँ पे बात करते हैं यार, देखो अभी रिसेंटली क्या हुआ था कि यार यूजीसी के जो चेयरमैन हैं उन्होंने ये जो लाइक आपके डेट एक्सटेंशन, काफ़ी स्टूडेंट को अभी तक इसके रिगार्डिंग वो कंफ्यूज हैं कि सर आईसीआर का एग्जाम जो CUET में मर्ज हो गया है तो क्या आईसीआर कैंसिल हो गया। देखो कैंसिल नहीं हुआ है, जो आपका एग्जाम है सिंपली मैं बता दे रहा हूँ वो आपका अब CUET के थ्रू ही होगा, right. Second thing is that अगर हम इस पर्टिकुलर नोटिस की बात करें जो कि कल ग्यारह मार्च को रिलीज़ किया गया था, उसमें ये बताया गया है कि यार जो आपके डेट, चूँकि काफ़ी सारी यूनिवर्सिटी ऐसी हैं जो अभी धीरे धीरे करके CUET में ऐड हो रही हैं, काफ़ी इंस्टीट्यूशंस हैं, काफ़ी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, काफ़ी कॉलेजेज हैं, राइट। तो वो जो कॉलेजेज ऐड हो रहे हैं, अब चूँकि लास्ट डेट आपका 12 मार्च ही था, तो इसी को देखते हुए यहाँ पे उन्होंने यूजीसी के जो चेयरमैन हैं उन्होंने इस डेट को एक्सटेंड करके अब ये ऑफिशियली आप CUET UG के लिए अप्लाई कर सकते हैं 30 मार्च तक, ठीक है, 30 मार्च तक अब आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे जो एक इंटरेस्टिंग बात है, काफ़ी स्टूडेंट ऐसे थे जिन्होंने अपना फॉर्म पहले ही फिलअप कर रखा था, तो अब आपको लगता है कि किसी यूनिवर्सिटी में अगर हम एलिजिबल हैं और वहाँ के कोर्सेज या फिर यूनिवर्सिटी को ऐड करना चाह रहे हैं, रिमूव करना चाह रहे हैं, तो वहाँ पे ये फैसिलिटी भी आपके लिए एक्टिव कर दिया गया है। आप सिंपली लॉगिन अपना जो भी पासवर्ड है, एप्लीकेशन नंबर है, उसके थ्रू जाकर आप यूनिवर्सिटी को ऐड कर सकते हैं, उसको रिमूव कर सकते हैं। साथ ही में आगे कुछ और भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो भी हम आपको बताएंगे, बट टेलीग्राम को जाकर ज्वाइन कर लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, क्योंकि काफ़ी सारी अपडेट्स वहाँ पे भी आपको मिलती रहती है रेगुलरली। एंड अब यार होता ये था ना कि काफ़ी स्टूडेंट जो पहले ही CUET के लिए लाइक उन्होंने डीयू के लिए कर लिया है, बीएचयू के लिए कर लिया है, बट अब उनको कुछ और यूनिवर्सिटी ऐड करना है तो वो भी आप ऐड कर सकते हो। बट मान लो कि अगर आप कुछ यूनिवर्सिटी को ज़्यादा ऐड करते हो, कुछ सब्जेक्ट जो है वो पर्टिकुलरली आपने 3 चूज़ किया था, बट अगर आप 2-3 और सब्जेक्ट को ऐड करते हो तो उस कंडीशन में यार आपके जो भी एप्लीकेशन के फीस है वो आपका रिस्पेक्टिव बढ़ जाएगा, तो वो आपको पे करना पड़ेगा। और मान लो कोई ऐसा स्टूडेंट है इस नोटिस में जो बताया गया है जिसका मान लो 1-2 बार पेमेंट हो गया है, एप्लीकेशन फ़ीस उसका फेल हो गया था बट पेमेंट उसका हो गया है, राइट, तो वो जो आपका रिफंड है वो भी आपका कुछ दिनों में आपके ही अकाउंट में जहां से आपने पेमेंट किया था वो आपका वापस उसी अकाउंट में आ जाएगा। अब ये जो लास्ट अगर हम बात करें इसके, तो जो सबसे इम्पॉर्टेंट बात है कि यार जो भी स्टूडेंट एक बार CUET के लिए एप्लीकेशन फॉर्म के लिए रजिस्ट्रेशन कर लेता है, उसको एक एप्लीकेशन मिल जाता है, सो वो बार-बार हर एक जाकर रजिस्ट्रेशन, रजिस्ट्रेशन नहीं कर सकता है। अगर वो ऐसा करता है तो वो अनफेयर मीन्स में आएगा और उसके और खिलाफ कोई एक्शंस भी लिया जा सकता है, राइट। तो केवल आपको वन टाइम रजिस्ट्रेशन ही करना है, वन टाइम ही आपको एप्लीकेशन नंबर अलॉट होगा। ऐसा नहीं कि यार आप बीएचयू के लिए फिर से अप्लाई करो, अलग फॉर्म फिलअप करो एंड ICAR के लिए अलग फॉर्म फिलअप करो, डीयू के लिए या फिर कोई किसी सेंट्रल यूनिवर्सिटी के लिए अलग से फॉर्म फिलअप करो, नहीं, एक ही फॉर्म से आपको बस लॉगिन करना है, यूनिवर्सिटी और सब्जेक्ट्स को ऐड करना है। तो I hope कि ये सारा जो आपका डाउट है पूरा क्लियर हो गया होगा। एंड एक जो इंपॉर्टेंट बात यह है कि यार अगर मान लो आप करना भी चाहोगे ना तो आपका एरर शो कर देगा, ठीक है। और बाई बाई the way अगर मान लो किसी तरीके से आप ऐड भी कर लेते हो तो आपको आगे चल के प्रॉब्लम हो जाएगा, सिंपल सी बात है यार। तो इसीलिए एक ही से जो आपका ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन कर लिया उसी को लॉगिन कर सकते हो। अगर हम यहाँ पे बात करें करेक्शन की, अगर आपका कोई पर्टिकुलर कहीं फॉर्म फिलअप करते टाइम मिस्टेक वगैरह हो रखा है, यहाँ पे दो तीन चीज़ें लाइक आपकी करेक्शन नहीं हो पाता है, आपका मोबाइल नंबर, आपका ईमेल वगैरह, बाकी और सारी चीज़ें करेक्शन हो जाती है। तो वो जो करेक्शन आपका होगा अब, अब वो डेट एक्सटेंड, मतलब जैसे ही आपका फॉर्म फिलिंग के डेट एक्सटेंड कर दिया जाएगा तो वो भी अब आपका अप्रैल में चला गया है। डेट क्या है आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो इस जो ड्यूरेशन है इसमें आप अपना चेंजेस वगैरह भी कर सकते हैं। हालांकि जो भी फर्दर अपडेट आएगा वो मैं अपडेट कर दूंगा और अभी काफ़ी सारी चेंजेस वगैरह भी हो रही हैं, तो मेक श्योर कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और अच्छे से अपने प्रिपरेशन पे फोकस करते रहिए एंड APPLICATION FORM को भी अपना कंप्लीट कर लो जल्दी से, जिससे यार आप अपने प्रिपरेशन पे फिर फोकस कर पाओ।